नमस्कार दोस्तों, 13 सितंबर 2020 के current affairs burning issues discussion में आपका स्वागत है। आज की पूरी की पूरी इंपॉर्टेंट न्यूज़ मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। आगे बढ़ने से पहले वही बात है, अगर लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करिए, नीचे लिंक दे रखा है। मेरे साथ जुड़ने के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। साथ साथ मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखने के लिए आप चैनल मेंबर भी बन सकते हैं। सबसे पहली जो हेडलाइंस है वो है India China stand off cast the shadow on Nathula border trade. देखिए, नाथुला जो पास है आपका सिक्किम और तिब्बत के बीच में, यहाँ पे काफी सारा ट्रेड होता है। सिक्किम के जो ट्रेडर्स हैं वो अपना सामान तिब्बत साइड पे भेजते हैं, तिब्बत के ट्रेडर्स अपना सामान इंडिया की साइड पे भेजते हैं। 2006 से ये ट्रेड चल रहा है। चूंकि कोविड नाइनटीन का आउटब्रेक आ गया तो उसकी वजह से भी ये ट्रेड कम हो गया, और उसके साथ साथ ये जो अभी स्टैंड ऑफ चल रहा है इंडिया चाइना के बीच में, उसकी वजह से भी ट्रेड बंद हो गया है। अभी ट्रेड ही बंद नहीं हुआ है, एक और इवेंट बंद हो गया जिसको बोला जाता है कैलाश मानसरोवर यात्रा। ओके, कैलाश मानसरोवर यात्रा सिक्किम के रास्ते खुली थी कुछ साल पहले। जो बॉर्डर ट्रेड था वो भी नाथुला के रास्ते खुला था 6 जुलाई 2006 को। कैलाश मानसरोवर यात्रा दो जगहों से होती है, एक तो नाथुला से होती है दोस्तों जो कि आपका है सिक्किम में, एक होती है लिपुलेख पास से। लिपुलेख पास है आपका उत्तराखंड में। अभी लिपुलेख पास बहुत ज्यादा न्यूज में रहा है, ये जो काला पानी वाला इशू रहा है जहां पे नेपाल ने अपना मैप बदल दिया और इंडिया की टेरिटरी को अपने में दिखा दिया, इसलिए लिपुलेख पास बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, उत्तराखंड में है ये। तो अभी के लिए न्यूज क्या है, कैलाश मानसरोवर यात्रा तो बंद है ही, साथ साथ ट्रेड भी बंद है। अभी ये जो नाथुला पास पे जो ट्रेड चलता है दोस्तों, ये छह महीने के लिए चलता है, मई से नवंबर, और four days a week, Monday to Thursday. Registered traders हैं वो यहाँ पे ट्रेडिंग करते हैं एक दूसरे के साथ। ओके, अब नाथुला पास की इंपॉर्टेंस देखिए दोस्तों इसलिए भी है क्योंकि जब लोग सिक्किम वगैरह घूमने जाते हैं तो वो नाथुला पास जरूर जाते हैं, और एक जगह पे वो जरूर जाते हैं, वहां पे एक बाबा हरभजन सिंह जी का टेम्पल है। जब नाइनटीन सिक्सटीज में इंडिया चाइना के बीच में लड़ाई चल रही थी तो बाबा हरभजन सिंह की मृत्यु हो गई थी। फिर वो किसी दूसरे सोल्जर के सपने में आए और उन्होंने आके बताया कि मेरी लाश वहां पे है। कहा जाता है कि उनकी आत्मा आज भी बॉर्डर को गार्ड करती है, तो उस, उनके नाम का एक टेम्पल सा बना दिया गया है वहां पे। तो आपको बाबा हरभजन सिंह टेम्पल वहां पे देखने को मिलेगा, बहुत फेमस है टेम्पल। अगर ट्रेड पोटेंशियल की बात की जाए तो आप देखोगे 2006 में जब नाथुला पास के रास्ते ट्रेड शुरू हुआ तो आप देखोगे इंडिया से चाइना में जो एक्सपोर्ट थे वो थे सत्ताईस दशमलव सत्तासी लाख के, चाइना से इंडिया में जो इंपोर्ट आए वो थे लगभग सात लाख के। 2016 तक आप देखोगे ये ट्रेड 200 गुना हो चुका था। फिगर्स किसके हैं? Department of commerce and industries government of Sikkim के। इन्होंने बोला इंडिया टू चाइना नाथुला के रास्ते जो एक्सपोर्ट हो रहा है वो लगभग हो रहा है चौंसठ करोड़ का, और जो इंपोर्ट हो रहा है वो लगभग हो रहा है उन्नीस दशमलव तीन करोड़ का। कभी एक और इवेंट हुआ था 2017 में जो कि था Doka La stand off. Doka La stand off के दौरान भी आप देखोगे कि जो इंडिया और चाइना के बीच में ट्रेड था वो 90% से गिर गया। बाद में जब डोकाला स्टैंड ऑफ खत्म हुआ उसके बाद आप देखोगे कि इंडिया से जो एक्सपोर्ट गया चाइना में वो गया सात दशमलव तिरासी परसेंट, और जो चाइना से इंपोर्ट आया इंडिया में वो आया एक परसेंट।
ओके, तो स्टैंड ऑफ पे डिपेंड करता है। जब डोकाला का स्टैंड ऑफ हुआ तब ट्रेड गिरा, बाद में बढ़ा। अभी के लिए जो स्टैंड ऑफ चल रहा है लद्दाख में, उसके चक्कर में पहले ट्रेड गिर गया है। हो सकता है कल की डेट में जब स्टैंड ऑफ खत्म हो जाए तो ट्रेड फिर से पिकअप हो जाए। जो डोकाला नाम की जगह है वो नाथूला से छप्पन किलोमीटर दूर है। ओके, आप देखोगे डोकाला के स्टैंड ऑफ के बाद ये जो ट्रेड था जो कि आपका 2016 में करोड़ों में था, चौंसठ करोड़ का एक्सपोर्ट था, वो सात दशमलव तिरासी करोड़ का एक्सपोर्ट हो गया था 2017 के दौरान। फिर आप देखोगे 2018 में ये ट्रेड बढ़ के फिर से बावन करोड़ पहुंच गया था और चाइना से जो इंडिया में इंपोर्ट आ रहा था वो लगभग तीन दशमलव दो तीन करोड़ का आ गया था। 2019 में नाथुला पास के रास्ते जो ट्रेड है वो और डिक्लाइन हुआ, क्योंकि रोड्स की कंडीशन बहुत पुअर है, पहाड़ी इलाका है, जो आपकी वेदर कंडीशन है वो काफ़ी टफ है, बहुत स्टीप रास्ते हैं, तो एक्सीडेंट्स बहुत से होते हैं, तो ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं। तो यहाँ पे जो मैंने आपको स्टैटिस्टिक्स बताए कि नाथुला के रास्ते जो ट्रेड होता था, अगर आपसे बोला जाए कि इंडिया चाइना स्टैंड ऑफ को लेके क्या नुकसान हो रहे हैं, अगर इस तरीके का कोई सवाल आता है तो उन नुकसानों में आप इन चीजों को कोट कर सकते हो। नेक्स्ट जो न्यूज आज हम डिस्कस करेंगे वो है आपका दिल्ली रियॉट्स को लेके। आपको पता है सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के अगेंस्ट में जब आपके प्रोटेस्ट चल रहे थे तो उसमें दिल्ली में कुछ जगहों पर राइट्स हो गए थे। अभी राइट्स में एक सब चार्जशीट फाइल हुई और बाद में पुलिस ने एक और सप्लीमेंट्री चार्जशीट फाइल की जिसमें उन्होंने बोला है कि भाई Communist Party of India Marxist के जो जनरल सेक्रेटरी हैं सीताराम येचुरी और स्वराज इंडिया के जो प्रेसिडेंट हैं योगेंद्र यादव और कुछ और लोगों ने मिलके दंगों को भड़काने की कोशिश की दिल्ली में। ऐसा दिल्ली पुलिस ने अपनी सप्लीमेंट्री चार्जशीट पे लिखा है, यानी चार्जशीट पहले उन्होंने फाइल कर दी, उसके बाद उन्होंने कुछ उस पर एडिशंस किए हैं। ओके, ये डिस्क्लोजर किसने किया है? तो एक गुलफिशा फातिमा अलियास गुल है, ठीक है ना, गुलफिशा फातिमा इनका नाम है, इनको गुल भी कहा जाता है, ठीक है। ये वन ऑफ those accused हैं, इनका ही ये बोलना है कि मिस्टर येचुरी और मिस्टर यादव आके प्रोवोकेटिव भाषण दे रहे थे, क्राउड को मोबिलाइज करने की कोशिश कर रहे थे, ये बोल रहे थे कि जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल है ये कि एंटी मुस्लिम है, ठीक है, और इन्होंने क्राउड को भड़काया और भड़काने का रिजल्ट क्या हुआ कि भाई आपके दंगे हो गए। ओके, तो ये इन दोनों चीज़ों के नाम है, हालांकि इस इंफॉर्मेशन को कहीं कोट मत करिएगा क्योंकि सीधे सीधे लीडर्स के नाम आ रहे हैं, हमें न्यूट्रल रहना है। आगे पीएलए हैंड्स ओवर पांच Arunachal youth who strayed into China. देखिए ये एक बहुत अच्छी न्यूज निकल के आ रही है। हमारे पांच भाई जो कि अब गलती से वो चाइना की साइड चले गए, ये चाइना के सोल्जर्स ने हमारे साइड आके उनको पकड़ के कैप्चर कर लिया। अब ये देखिए कह नहीं सकते, लेकिन अभी के लिए न्यूज अच्छी निकल के ये आ रही है कि पीपल लिबरेशन आर्मी ने उन पांच इंडियंस को इंडियन आर्मी को वापस कर दिया। जिस जगह से उन्हें कैप्चर किया गया था उससे 800 किलोमीटर ईस्ट पे उनको वापस किया गया। मैकमोहन लाइन पे वो कैप्चर हुए थे। आपको पता है अरुणाचल प्रदेश और तिब्बत को सेपरेट करने वाली जो बाउंड्री है उसको आप मैकमोहन लाइन बोलते हो।
उनको उनकी फैमिलीज को दे दिया जाएगा। उनकी फैमिलीज नाचो डिस्ट्रिक्ट में रहती हैं, अपन सुबनसिरी डिस्ट्रिक्ट ऑफ अरुणाचल प्रदेश। इसके ऊपर मैं एक अलग से वीडियो बना चुका हूं। हालांकि चूंकि वो चाइना की तरफ से आए हैं तो चाइना का भरोसा नहीं किया जा सकता, इसलिए पहले इन पांच लोगों को कोविड नाइन्टीन के प्रोटोकॉल के चलते क्वारंटीन में रखा जाएगा और जैसे ही चौदह दिन का क्वारंटीन खत्म हो जाएगा इनको इनकी फैमिलीज को वापस कर दिया जाएगा। तो एक अच्छी न्यूज यहाँ पे निकल के आ रही है, जो पांच टीनेजर्स थे ये हंटिंग करने गए थे तुंगदरा माउंटेन्स पे, ये सेरा सेवन सेक्टर बोलते हैं इसको, मैकमोहन लाइन के पास, और वहीं पे चाइनीज आर्मी ने इनको कैप्चर कर लिया। अगली news, Oxford vaccine trials to resume in UK. देखिए ये जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की वैक्सीन है जिससे इंडिया में बहुत उम्मीदें थी, जिसका नाम था C H A D O X one COVID vaccine, इसका क्लिनिकल ट्रायल हो रहा था थर्ड फेज का। अभी इस क्लिनिकल ट्रायल के दौरान एक पर्सन की हालत बहुत ज्यादा खराब हो गई यूके में, तो इसके क्लिनिकल ट्रायल्स को रोक दिया गया था। कौन बना रहा है इस वैक्सीन को? यूके की बायोफार्मा कंपनी एस्ट्राजेनेका बना रही है। इसके ट्रायल चल रहे हैं यूएसए में, ब्राजील में, साउथ अफ्रीका में। इंडिया में भी इसके ट्रायल चल रहे हैं। इंडिया में Pune based Serum Institute of India AstraZeneca के साथ पार्टनरशिप करके ट्रायल कर रहा है। तो आप देखोगे जो drug controller general of India है, जब इस ऑक्सफोर्ड की वैक्सीन का ट्रायल बाकी कंट्रीज में बंद हुआ तो drug controller general of India ने सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया से भी एक एक्सप्लेनेशन मांगा था। हालांकि अभी के लिए देखेंगे कि इस वैक्सीन का ट्रायल फिर से शुरू हो गया है। ओके, अभी तक इस बात पे कोई प्रॉपर खबर आई नहीं है कि ये जो एडवर्स इवेंट हुआ था, ये जो आपका यूके में ट्रायल हो रहा था जब इस वैक्सीन का जो इस एडवर्स इवेंट हुआ था, इसमें एक्चुअली में हुआ क्या था किसी को पता नहीं है। Okay, one of the biggest trials है इस वैक्सीन का। दुनिया भर में अट्ठारह हजार इंडिविजुअल्स पे ट्रायल्स चल रहे हैं कोरोना वायरस की वैक्सीन को तेजी से बनाने के लिए। इस वैक्सीन का नाम याद रखिएगा C H A D O X one COVID vaccine. फिर more logistics pact on the cart. देखिए इंडिया का इस समय सारी क्वाड कंट्रीज के साथ एक लॉजिस्टिक एग्रीमेंट है, ऑस्ट्रेलिया के साथ भी है, ओके, जापान के साथ भी है, यूएसए के साथ भी है। यूएसए के साथ हमारा जो लॉजिस्टिक एग्रीमेंट है उसको आप बोलते हो LEMOA, logistic exchange memorandum of understanding. ये यूएस के साथ दो हज़ार सोलह में ही साइन कर लिया गया था। यूएस के साथ एक और एग्रीमेंट है जो कि कम्युनिकेशन सिस्टम से रिलेटेड है, जिसको आप बोलते हो COMCASA, communications compatibility and security agreement. Okay, March दो हज़ार उन्नीस में इंडियन नेवी और यूएस नेवी ने एक और एग्रीमेंट साइन किया था, CENTRIX, combined enterprise regional information exchange system. Okay, Australia के साथ हमारा जो लॉजिस्टिक एग्रीमेंट है उसका नाम है म्यूचुअल लॉजिस्टिक सपोर्ट एग्रीमेंट। और अभी रिसेंटली मैंने इसके ऊपर एक वीडियो बनाई थी, इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया के साथ जो अपनी पार्टनरशिप है उसको स्ट्रेटेजिक से कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप पे एलिवेट कर दिया है।
और फाइनली यहां पे हमने अभी रिसेंटली देखा था कि जापान के साथ भी हमने एक लॉजिस्टिक एग्रीमेंट साइन किया है। अभी क्वाड मेंबर्स देखो तो ऑस्ट्रेलिया के साथ, जापान के साथ, यूएस के साथ हमारे लॉजिस्टिक एग्रीमेंट है। कुछ और लॉजिस्टिक एग्रीमेंट्स के ऊपर बातचीत चल रही है, जैसे इंडिया बहुत जल्दी रशिया के साथ भी एक लॉजिस्टिक एग्रीमेंट साइन करेगा, यूनाइटेड किंगडम के साथ भी लॉजिस्टिक एग्रीमेंट साइन करेगा, वियतनाम के साथ भी लॉजिस्टिक एग्रीमेंट साइन करेगा। अभी इसके फायदे क्या क्या हैं? देखिए फायदे बहुत ज्यादा हैं। रशिया के साथ जो लॉजिस्टिक एग्रीमेंट साइन करने की बात की जा रही है उसका नाम है reciprocal logistic support. First of all इसका इंटरनेशनल पॉलिसी रेलिफिकेशन क्या है? देखिए अगर रशिया के साथ हम इस तरीके के लॉजिस्टिक एग्रीमेंट साइन करते हैं तो एक बात तो बिल्कुल प्रूव होती है कि चाइना की रशिया पे ओवरऑल नहीं चलती। रिसेंटली आप देखोगे रशिया और चाइना के बीच के जो रिश्ते हैं वो बहुत ज्यादा अच्छे हो गए और इसके चलते ये बोला जा रहा है कि हो सकता है रशिया इंडिया से अलग हो जाए। लेकिन अगर इस तरीके के लॉजिस्टिक सपोर्ट एग्रीमेंट साइन होते रहे तो कभी भी रशिया की फॉरेन पॉलिसी में चाइना डोमिनेट नहीं कर सकता। और इस तरीके की लॉजिस्टिक एग्रीमेंट साइन करने से रशिया को आपको पता है कि आर्कटिक रीजन में रशिया की प्रेजेंस बड़ी जबरदस्त है, तो आर्कटिक रीजन में जितने भी रशियन एसेट्स हैं उसको इंडिया इस्तेमाल कर सकता है। और आर्कटिक आने वाले समय में एक इंपॉर्टेंट शिपिंग रूट हो जाएगा। तो आप कह सकते हो कि अगर स्कैंडिनेवियन कंट्रीज, यूएसए, कनाडा तक अपने सामान को पहुंचाना है तो आर्कटिक रीजन एक बहुत इंपॉर्टेंट शिपिंग रीजन होगा। तो अगर वहां पे इंडिया का एक Logistics Pact एग्रीमेंट है तो इंडिया के शिपिंग वेसल्स को, मिलिट्री वेसल्स को काफी फायदा होगा। तो अभी रिसेंटली जो मालाबार एक्सरसाइज होने वाली है उसमें हमने ये जो जो भी लॉजिस्टिक एग्रीमेंट साइन किए हैं उसका हमको फायदा दिखेगा। लॉजिस्टिक एग्रीमेंट को साइन करने का एक बहुत मेजर रोल होता है दोस्तों। जहां पे भी हमारी नेवी घूम रही है दुनिया भर में, हमारे नेवी शिप्स को डॉक करने की जगह मिलेगी और ये एक बहुत बड़ी चीज है। आगे बात करते हैं, एक न्यूज निकल के आ रही है, प्रिजर्व प्रोग्रेस सेस जयशंकर। यहां पे क्या निकल के आ रहा है देखिए, आपको पता है अफगानिस्तान पीस टॉक्स चल रही है। अभी इस अफगानिस्तान पीस टॉक्स में एक मीटिंग हुई है और इस मीटिंग को US secretary of state Mike Pompeo ने भी अटेंड किया है। Afghanistan high council for national reconciliation Abdullah Abdullah ji ने इसको अटेंड किया था। अभी आप देखोगे यहां पे इंडिया का एक सीनियर ऑफिशियल भेजा गया जिनका नाम है जेपी सिंह। ओके, इस मीटिंग को ऑनलाइन एड्रेस किया है हमारे फॉरेन मिनिस्टर साहब ने, एस जयशंकर साहब ने। पहली बार ऐसा हुआ है कि कहीं पे अफगानिस्तान से रिलेटेड नेगोशिएशंस चल रहे हों और इन नेगोशिएशंस में तालिबान का रिप्रेजेंटेटिव डायरेक्टली पार्टिसिपेट कर रहा है और उस मीटिंग को एक इंडियन मिनिस्टर ने एड्रेस किया हो। यहां पे आप देखोगे एक बहुत मेजर शिफ्ट नजर आ रहा है इंडिया की फॉरेन पॉलिसी में। इंडियन फॉरेन मिनिस्टर ने जो भी स्टेटमेंट दिया उसमें कहीं पे भी तालिबान का नाम नहीं है। इंडियन फॉरेन मिनिस्टर ने साफ-साफ ये बोला है कि any pass peace process in Afghanistan should be Afghan led, Afghan owned, Afghan controlled, to respect the national sovereignty and territorial integrity of Afghanistan and preserve the progress made in the establishment of a democratic Islamic Republic of Afghanistan. तो अफगानिस्तान के प्रो बात की उन्होंने यहाँ पे।
तो कहीं ना कहीं इंडिया भी अब इस बात को रियलाइज कर रहा है कि अफगानिस्तान में पीस प्रोसेस को लाने के लिए तालिबान को कहीं ना कहीं अकोमोडेट करना पड़ेगा और इंडिया शायद तालिबान के साथ सीधे सीधे जो अपने रिश्ते हैं वो सुधारना चाहता हूँ। चूंकि इंडिया को पता है कि हमारे बहुत सारे फॉरेन पॉलिसी एसेट्स हैं अफगानिस्तान में, जिनको बताने के लिए हमको एक आप कह सकते हो कि बैलेंस्ड अप्रोच की जरूरत है। आगे बात करते हैं, airlines face ban over photography. अभी एक रीसेंट इंसिडेंट हुआ था, आपको पता है कंगना रनाउत, ठीक है, आजकल तो भैया ये बॉलीवुड सेलिब्रिटीज हमारी फॉरेन पॉलिसी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गए। तो ये चंडीगढ़ से मुंबई की फ्लाइट में आ रही थी, तो बहुत सारा टेलीविजन का new cruise, news cruise camera वैमरा लेके पहुंच गया और आप देखोगे एकदम केओटिक सीन सा बना हुआ था एरोप्लेन के अंदर। कोविड नाइनटीन के सेफ्टी प्रोटोकॉल्स के बीच में इस तरीके का बवाल मच रहा था। तो directorate general of civil aviation ने एयरलाइंस को वार्न किया है कि भैया देखिए फ्लाइट्स पे फोटोग्राफी को आप प्रॉपर तरीके से करवाइए। मतलब ऐसा नहीं है कि जो टेलीविजन रिपोर्टर्स हैं वो अपने बड़े-बड़े कैमरा लेके कहीं भी घुसे जा रहे हैं। ये किसके अगेंस्ट है? ये रूल 13 ऑफ एयरक्राफ्ट रूल्स 1937 के अगेंस्ट है। No person can take at government aerodrome और from an aircraft in flight any photograph except in accordance with और subject to terms and conditions of a permission in writing. ठीक है, वैसे तो हम लोग देखिए प्लेन में बैठते हैं, टेक ऑफ का, लैंडिंग का हम लोग वीडियो लेते हैं, इट्स ओके। बट अभी के लिए ये जो सीन हुआ चंडीगढ़ मुंबई फ्लाइट में, वहां पे बड़े-बड़े जो कैमरा रिपोर्टर्स हैं वो अंदर घुस आए, एकदम बवाल समझ गया, भीड़ लगी हुई थी। इस चक्कर में डीजीसीए का नोटिस गया एयरलाइंस को, और एयरलाइंस ने बोला कि अगर आप फोटोग्राफी के नियमों को अगर आपने ठीक तरीके से पालन नहीं किया, rule 13 of the aircraft rule 1937 को ब्रेक किया, तो आपके अगेंस्ट हम एक्शन लेंगे। फिर यहाँ पे एक important news, Japan PM hopeful says he may need Abe's help on diplomacy. देखिए शिंजो एबे जी ने बोला है कि उनकी तबीयत खराब है तो शायद वो as a prime minister of Japan continue नहीं कर पाए, तो उनकी जगह पूरे चांसेस हैं कि ये पर्सन है योशिहिडे सुगा, ये हमारे, ये मतलब जापान के प्राइम मिनिस्टर बनेंगे। अभी योशिहिडे सुगा कह रहे हैं कि हो सकता है कि शिंजो एबे जी की मुझे मदद लगे डिप्लोमेटिक स्किल्स में, चूंकि मेरी डिप्लोमेटिक स्किल्स शिंजो एबे जैसी डिप्लोमेटिक स्किल नहीं है। तो आपको बस यहाँ पे इतना याद रखना है कि Yoshihide Suga is going to be the next prime minister of Japan. अभी हालांकि इनका फॉर्मल इलेक्शन नहीं हुआ है, बट हो जाएगा। फिर एक और न्यूज निकल के आ रही है दोस्तों, यूएई ने तो अपने रिलेशन इसराइल के साथ अच्छे कर लिए हैं। सुनने में यह आ रहा है कि बहरीन ने भी ये बोला है कि हम भी अपने रिलेशंस इसराइल के साथ अच्छे करेंगे। देखिए, Bahrain's announcement on Friday that it would become the fourth Arab state to normalize relations with Israel was arguably the most significant clue yet that Saudi Arabia, the heavyweight of Gulf politics, might be moving in the same direction.
क्या बोला जा रहा है? देखिए यूएई ने इसराइल के साथ रिलेशन अच्छे किए, बहरीन ने भी बोला कि हम इसराइल के साथ रिलेशन अच्छे करेंगे। अभी जैसे बहरीन ने बोला कि हम इसराइल के साथ रिलेशन अच्छे करेंगे, सब लोगों को यह लगने लग गया कि सऊदी अरेबिया भी इसराइल के साथ अपने रिलेशन अच्छे करेगा, क्योंकि बहरीन की इंटरनल पॉलिटिक्स में और फॉरेन रिलेशंस में सऊदी अरेबिया का बहुत ज्यादा इंटरफेरेंस है। क्यों है इंटरफेरेंस? क्योंकि जब अरब स्प्रिंग आई थी और मिडिल ईस्ट से उखाड़ उखाड़ के डिक्टेटर्स को बाहर फेंका जा रहा था, तो बहरीन में जो रूलिंग एस्टैब्लिशमेंट थी उसको यह डर था कि कहीं भी हमें भी उखाड़ के बाहर ना फेंक दिया जाए, तो इन्होंने सऊदी अरेबिया के साथ एक अलायंस बना लिया था कि अगर यहाँ पे अपराइजिंग आएगी तो आप अपराइजिंग को दबा देना। तब से बहरीन और सऊदी अरेबिया के रिलेशंस बहुत ज्यादा अच्छे हैं और बहरीन फॉरेन पॉलिसी में कुछ भी सऊदी अरेबिया से पूछे बिना नहीं कह सकता है। तो अगर बहरीन ने यह बोला है कि हम इसराइल के साथ रिलेशन अच्छे करेंगे, तो सऊदी अरेबिया की रूलिंग क्लास के पूछ के ही उन्होंने ऐसा बोला होगा। तो कहीं ना कहीं अब यह दिख रहा है साफ साफ कि सऊदी अरेबिया की जो फॉरेन पॉलिसी है ना, वो भी प्रो इसराइल हो रही है। जनरल स्टडीज पेपर वन में ये न्यूज आपको काम आएगी। So thank you for watching this video friends. आज ज्यादा वीडियो थी नहीं, इसलिए वीडियो जल्दी खत्म हो रही है। Have a great day.